Court में जो पिटिशन फ़ाइल करेंगे वो है HABEAS CORPUS. कोर्ट में पेश होने की अर्जी। जो इस देश में पैदा होता है उसे एक आज़ाद ज़िंदगी का हक है। गैर कानूनी ढंग से किसी को बंदी नहीं बना सकते। अगर ऐसा होता है तो इस HABEAS CORPUS से हम उन्हें कोर्ट में हाजिर होने पर मजबूर कर सकते हैं। कोर्ट में दो जजेस इस पिटिशन की सुनवाई करेंगे। इसमें लिखा है कि तुम्हारा पति पुलिस कस्टडी से लापता हो गया है। तुमने मुझे अपना लॉयर चुना है। इसके लिए तुम्हारे दस्तखत चाहिए होंगे। हम्म।
Sorry my lord.
Yes mister Chandru, you may proceed.
My lords, मेरी क्लाइंट सेंगिनी इरुला ट्राइब से है। पुलिस कस्टडी से तीन लोग लापता हैं जिनमें इनके पति भी हैं। इन्हें कोर्ट से उम्मीद है क्योंकि ये नहीं जानती इनके पति किस हालत में और कहाँ हैं। कोर्ट HABEAS CORPUS को एक्सेप्ट करे और पुलिस को ऑर्डर दे कि उन तीनों को कोर्ट में पेश करे।
My lords, petitioner एक शेड्यूल ट्राइब से इसलिए पब्लिसिटी पाने के लिए इस केस को यूज कर रहा है। इससे कोर्ट का वक्त ही जाया होगा my lord. So I request you to dismiss this case. That's all.
एक वकील जो खुद रोज कोर्ट में लेट आता है उसे कोर्ट के वक्त की फ़िक्र होने लगी है। कमाल की बात है ना my lords.
Petitioner कौन है मिस्टर चंद्रू?
सेंगिनी, प्लीज़ वहाँ जा।
जी कहिए,
वो मेरी आँखों के सामने मेरे मर्द को घसीट कर ले गए। अब कहते हैं कि वो भाग गया, वो मुझे नहीं मिला। मैं पेट से हूँ, मुझे कभी भी बच्चा हो सकता है। मैं कहाँ कहाँ जाऊँ? मेरे बच्चों के बाप को ढूंढ निकालिए साहब।
इसमें आपका क्या कहना है?
पिटीशन सिर्फ तभी दर्ज हो सकती है जब किसी को अगवा करके उसे कैद में रखा हो। पुलिस का कहना है ये तीनों भाग गए हैं। देखना ये केस दो मिनट में रफा दफा हो जाएगा। शिवाय नमः।
PP, take notice. अगली सुनवाई तीन दिन बाद। सभी पार्टीज को नोटिस भेज दो।
Yes my lords.
Thank you my lords.